बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कैसे हैं व्यूवर्स आप लोग सब? आज आप लोगों के लिए बहुत ही खूबसूरत बॉक्स प्लेट की फ़्रॉक लेकर आई हूँ। माजरत के साथ बहुत ज़्यादा रिक्वेस्ट थी लेकिन मैं ला नहीं सकी, लेकिन फिर भी मैंने कहा चलो जल्दी से काफ़ी लेट हो गया है, पहले ही तो ले जाते हैं। तो अब टाइम ज़ाया किए बगैर वीडियो शुरू करते हैं। इसकी जो मेरे पास ये मैंने जो है वो चार दफ़ा इसको जो है वो फोल्ड कर लिया है, यानी कि फ्रंट बैक दोनों पार्ट को बिछा लिया है। तो तीन इंच का एक्स्ट्रा मेरे पास बॉर्डर है और अगर इसकी वैसे लेंथ जो है मेरे पास टोटल ये जो पार्ट रखा हुआ है सामने तो इसकी थर्टी फाइव है, तो तकरीबन थर्टी एट हुई। और उसके बाद एक इंच हम जो है वो मार्जिन देंगे ऊपर नीचे की सिलाई का, तो तकरीबन थर्टी सेवन जो है वो मेरी इंचेस तैयार होगी फ़्रॉक। तो अगर आपको जितनी भी लेंथ रिक्वायर्ड हो तो आप उस हिसाब से रख सकते हैं। कोई इंट्रो वगैरह शुरू में मैंने ज़्यादा नहीं दिया क्योंकि ऑलरेडी काफ़ी लेंथी जो है वो वीडियो है, तो आप लोगों का टाइम ज़ाया ना ज़ाया ना हो और आप लोग भी जो है वो स्किप करके नहीं देखिएगा क्योंकि काफ़ी जो है वो इसके अंदर की पॉइंट्स हैं। तो बड़ी जो है वो अच्छी वीडियो जो है ना आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ मैं। तो अब यह है कि इसको मैंने जो है वो सेंटर से जब इस तरीके से फ़ोल्ड कर लिया तो फ़ोल्ड करने के बाद मैं इसको सेंटर मार्क का जो लगा रही हूँ तो फोर इंच का मैंने लगा लिया है, यानी कि जैसे हमारा सात इंच का गला तैयार होता है तो आठ इंच हमें सेंटर में देना चाहिए। उसके बाद मैं एक निशान लगा रही हूँ डेढ़ इंच का, फिर उसके बाद एक इंच का, फिर डेढ़ इंच का, फिर एक इंच का और फिर वन पॉइंट फाइव इंच और वन इंच। इस तरीके से तीन इंच जो है वो मैंने डेढ़ इंच के लगाए हैं तीन निशान, और इस तरीके से तीन निशान जो है वो मैंने इसी तरीके से एक इंच के लगाए। तो इस तरह से जो है वो जो डेढ़ इंच का लगाया है वो हमारा जो है वो बॉक्स प्लेट डलने के लिए आएगा और जो एक इंच का मैंने निशान लगाया है वो गैप देने के लिए आएगा। तो स्टेप बाय स्टेप मैं आपको सारी चीज़ें आगे जाकर बिल्कुल समझाऊंगी, तो आप लोगों ने स्किप करके नहीं देखनी है। अगर आप लोगों की जो रिक्वेस्ट थी तो अगर आप लोगों को पूरी इसी तरह से खूबसूरत स्टाइल में और बहुत ईजी मेथड से बनानी है फ़्रॉक तो स्टेप बाय स्टेप आपको फॉलो करना होगा। तो इस तरह से मैंने जो है वो ऊपर से लेके बिल्कुल वेस्ट तक यानी कि पंद्रह इंच पे निशान लगाया, वेस्ट से थोड़ा सा नीचे। तो इस तरह से ये देख रहे हैं आप पंद्रह इंच के ऊपर बिल्कुल परफेक्ट निशान आता है। हमारी बॉक्स प्लेट जो है वो पंद्रह इंच की तकरीबन ही तैयार होती हैं। तो इस तरह से मैंने पंद्रह इंच का निशान लगाया, ठीक है, और सेंटर से दोबारा चार इंच का निशान लगाया, ऊपर से नीचे के निशानों को मिला दिया। निशान निशान मिलाने के बाद ये स्केल की मदद से मैंने स्ट्रेट लाइन्स ड्रॉ कर ली ताकि हमें प्लेट्स डालने में जो है वो आसानी हो। अब जो है वो उसके मैं दूसरी साइड से आपको थोड़ा सा और ईजीली जो है वो समझाऊंगी। मैं दूसरी साइड साइड पर भी इसकी इसी तरह से बॉक्स प्लेट डालूंगी। अब मैं दिखा रही हूँ कि जो बैक पार्ट है इस पर भी मैं इसी तरह के निशान लगा लूँगी। फ्रंट बैक दोनों पे मैं प्लेट्स डाल रही हूँ। इस फ्रॉक में ज़्यादा अच्छा लगता है कि अगर आप फ्रंट और बैक दोनों पार्ट्स में प्लेट्स डालें। तो इस तरह से अब जो मैंने उस साइड पे एक साइड पे लगा ली थी, दूसरी साइड पे भी मैं आपको निशान लगा के समझा रही हूँ। सेम जो है वो उसी तरह प्रोसेस करना है हमें। चार इंच पे दोनों साइड से ऊपर और नीचे से दोनों तरफ से निशान लगा लेना है। पंद्रह इंच पे हमें पहले एक निशान लगाना है, उसके साथ ऊपर नीचे दोनों साइड से हमें चार इंच पे लगाना है। चार इंच के बाद डेढ़ इंच, फिर एक इंच, फिर डेढ़ इंच, फिर एक इंच और फिर डेढ़ इंच। इस तरह से तीन प्लेट्स में डाल रही हूँ। अगर आपके पास वेट ज़्यादा हो कपड़े की तो आप इसे भी ज़्यादा डाल सकते हैं, लेकिन ये भी तीन प्लेट्स भी अगर हम बनाएँ तो बहुत अच्छी लगेगी। हाँ, फ़र्क ये होता है कि अगर आपके पास ज़्यादा हो तो आप भले तीन तीन प्लेट्स ही डालें, लेकिन आप दो दो इंच ले लें। डेढ़ इंच की जगह आप दो इंच कपड़ा ले लें तो उससे जो है वो और ज़्यादा प्लेट्स डलती हैं। बात ये होती है जितनी ज़्यादा हम जो है वो प्लेट्स में कपड़ा लेंगे तो उतनी ज़्यादा हमारी घेर वाली फ़्रॉक बनेगी। तो मेरे पास जितना फैब्रिक था, वेट थी, तो उस हिसाब से मैंने लिया। तो ये भी बहुत ही खूबसूरत बनेगी, लास्ट में आप देखिएगा तो फिर इसका फाइनल लुक। अब मैं आपको ये दिखा रही हूँ कि ये देखिए मैंने डेढ़ इंच का निशान लिया, फिर एक एक इंच पे लगाया था, फिर डेढ़ इंच पे लगाया था और फिर एक इंच पे लगाया था। ये मैं आपको इस तरह से सारे निशानात दिखा रही हूँ, ये देखेंगे फिर एक इंच का है, फिर डेढ़ इंच का है, तो इस तरह से ये निशानात लगाए थे मैंने, ठीक है। और ऊपर से लेके नीचे तक वे, वेस्ट का जो मैंने वेस्ट से थोड़ा सा नीचे तक हम लगाते हैं तो पंद्रह इंच का मैंने निशान लगाया था। अब मैं आपको ये दिखा रही हूँ कि इस तरह से जो मैंने सेंटर पर एक कट लगाया था, जो हमारा बिल्कुल सेंटर आएगा तो वो हमारा बिल्कुल चार इंच से दोनों साइड से आना चाहिए, यानी टोटल अगर हम एक निशान को दूसरे निशान से वहाँ तक लेके जाके मिलाएँ तो ये आठ इंच बनेगा। चार इंच इस साइड पे और चार इंच सेंटर कट जो लगाया है उससे दोनों साइड्स पे, क्योंकि हमारा सात इंच साढ़े तीन इंच का मैं जो है वो नेक बनाऊंगी, सात इंच का तो हाफ हाफ इंच हमारा दोनों साइड्स के ऊपर गैप आना चाहिए ताकि हमारी प्लेट के ऊपर नेक की कोई भी डिज़ाइनिंग ना आए। तो स्टेप बाय स्टेप आपको मैं समझा भी रही हूँ और स्टेप बाय स्टेप मैं आपको इसमें दिखा भी रही हूँ। अब हम क्या करेंगे, जो मैंने डेढ़ इंच की निशान लगाया था उसको बिल्कुल हाफ मैंने फोल्ड किया, यानी कि पौना इंच एक साइड पर और पौना इंच एक साइड पे मैंने, और उसके बाद जो पंद्रह इंच का निशान लगाया था वहाँ तक मैंने सिलाई लेके चली गई और उसके बाद सिलाई को पक्का कर लिया, ठीक है। तो ये हमारी एक प्लेट डल गई। फिर उसके बाद हम एक इंच का जो हमने गैप छोड़ा था इसको हम जो है वो इसी तरह से गैप रखेंगे और उसके बाद जो डेढ़ इंच का निशान लगाया था ये देखें इस तरीके से इसको बिल्कुल सेंटर से हम आपस में एक निशान को दूसरे निशान से मिलाएंगे और बिल्कुल इस तरह से हम इस पर सिलाई लगा देंगे। एक frock मैंने बनाई थी उसकी मैं वीडियो नहीं बना सकी थी, तो उस पर मैंने दो इंच की निशान लगाए थे, उसमें घेर ज़्यादा था तो मैंने दो इंच का लगाया था। तो इस तरह से ये देखें इसकी असल में स्लीव्स भी मैंने काफ़ी घेर वाली बनाई हैं, तो मैं आपको आगे जब पूरा कंप्लीट इसका फाइनल लुक दिखाऊंगी तो देखिएगा, तो स्लीव्स में भी बड़ी खूबसूरत मैंने इसकी बलून स्लीव्स स्टाइल की बनाई है, वो आप आगे जाके देखिएगा। तो इस तरह से ये देखें आप, इस तरह से फिर मैंने तीसरी प्लेट जो थी दोनों प्लेट्स तैयार कर ली और अब तीसरी प्लेट भी मैंने तैयार कर ली, तो ये मेरी तीन प्लेट्स कंप्लीट हो गई हैं। अब मैं आपको इसकी जो है वो बैक साइड से दिखा रही हूँ, तो ये कितने जो है वो इस तरह से हमारी कितनी फिनिशिंग के साथ तैयार हुई है और जब मैं इसको आयरन करूँगी तो आपको ज़्यादा अच्छी तरह समझ में आएगा। ये देखें अब इसको क्या करेंगे हम एक साइड के ऊपर, जिस साइड पे हमें नेक बनाना है ना उस साइड की तरफ हमें फोल्ड करना है इस तरह से, और हम इसको आयरन कर लेंगे। तो फिर इस तरह से ये होता है कि जब हम शोल्डर वगैरह कट करते हैं, आर्म होल वगैरह, तो उस तरह से हमारी कटिंग में नहीं जाता है। इस तरीके से ये करेंगे और इसकी भी हम इसी तरफ नेक की तरफ डायरेक्शन में इस तरह से इसको आयरन करेंगे। तो ये देखें तीन प्लेट्स इस साइड डल गई हैं, तीन प्लेट्स इस साइड पे मैंने कंप्लीट कर ली हैं। तो फ्रंट पार्ट हमारा तैयार हो गया है, बैक पार्ट भी हमारा तैयार हो गया है। कटिंग जो है वो हम इसकी हमेशा याद रखिएगा, कोई भी आप प्लेट्स वाली frock बनाएं तो जब बॉक्स प्लेट हो या pinttux वाली frock हो तो उसके बाद जो है वो हमारी कंप्लीट आर्म होल वगैरह की जो फिटिंग की कटिंग हमारी बाद में होती है। इस तरह से फ्रंट बैक पार्ट मेरा ये दोनों तैयार हो गया है। अब हम इसकी जो है वो दोनों के ऊपर एक दूसरे के ऊपर रखकर अब मैं इसको आपकी कटिंग दिखाऊंगी कि किस तरीके से अब हम इसकी आगे की कटिंग का स्टेप करते हैं। तो ये देखें एक से एक के ऊपर एक पार्ट को मैंने इस तरह से मैं इसको रख दूंगी और रखने के बाद ये देखें इस तरह से मैंने इसको इसके ऊपर रख दिया है।
चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकॉन को ज़रूर प्रेस कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा। अब ये देखिए इस तरह से मैं शोल्डर का जो निशान लगा रही हूँ सात इंच लगा रही हूँ और आर्म होल जो लगते हैं वो सात इंच का भी निशान लगाता लगाया जाता है और साढ़े सात का भी। तो इस तरह से पहले मैं ऊपर की एक कटिंग करूँगी, इसके ऊपर जो हमें एक तिरछा कटिंग करनी होती है ऊपर वाली साइड से, तो पहले मैं ये इस तरह से ही कटिंग करूँगी। फिर यहाँ की कटिंग के बाद मैं नीचे साढ़े सात इंच पर निशान लगा रही हूँ और उसके बाद इस साइड से भी मैं सात इंच का लगा लूँगी और उसके बाद इसको एक राउंड शेप दे दूँगी। तो ये देखें इस तरह से मैंने ये लगा लिया है निशान, इसको मैं अब एक राउंड शेप दूँगी, ठीक है। और उसके बाद 1.5 इंच का जो है वो बैक पार्ट का जो आर्म होल होता है वो हमारा थोड़ा सा गहरा नहीं बनता है, वो थोड़ा, क्योंकि ये इससे ये होता है कि आपको पता है कि ये वाली साइड से हमारा जो आर्म होल होता है ना, जो हमारी पीछे वाली frock का या कमीज़ हो तो वो पीछे की तरफ नहीं ढलकती, हमारा गला पीछे नहीं जाता है, तो इसलिए ये बहुत अहम पार्ट होता है। तो इसीलिए जो है वो बैक आर्म होल हमारा गहरा नहीं करता है। अब जो है वो चेस्ट का निशान लगाया है मैंने साढ़े नौ इंच पे और वेस्ट का निशान लगाया है, क्योंकि जो बॉक्स प्लेट frock हो या pinttux frock हो तो इसकी जो है वो ज़्यादा जो है वो मतलब वेस्ट जो है वो तंग नहीं बनती, यानी ज़्यादा फिटिंग वाली frock नहीं बनती। तो इस तरह से मैंने ऊपर से तेरह इंच पे, साढ़े तेरह इंच पे मैंने निशान लगाया और इसकी वेस्ट जो है वो मैं साढ़े आठ इंच रख रही हूँ फोल्ड करने के बाद, यानी कि सत्रह इंच पे मैं वेस्ट का निशान लगा रही हूँ और उन्नीस इंच पर जो है वो मैं चेस्ट का निशान लगा रही हूँ। उसके बाद जो है वो नीचे से हमें फ्री साइज़ देना होगा क्योंकि frock है, तो इस तरह से हम जो है बिल्कुल नीचे तक इस तरह से फ्री साइज़ ले जाएंगे और तकरीबन एक से डेढ़ इंच का मार्जिन हम एक्स्ट्रा देने के बाद इस तरह से हम इसकी कटिंग कर लेंगे। अच्छा, और नीचे की साइड से फिर हमें ये ध्यान रखना है कि जब भी आप कोई भी frock बनाएं, ज़रूरी नहीं है बॉक्स प्लेट बना रहे हों, आपको इसमें काफ़ी सारी मैंने आपको बताया कि टिप्स दूंगी, तो इस तरह से तीन इंच का निशान लगाऊंगी। अगर आपको जब भी कोई भी frock आप बनाएं, बच्ची की या बड़ी की, अगर आपको नीचे बॉर्डर अटैच करना हो तो बच्ची की हो तो तकरीबन दो इंच ढाई इंच जो है वो आप इस साइड से कॉर्नर साइड से नीचे तक ले जाएँ, गोलाई दे दें। बड़ों की हो तो तीन से साढ़े तीन इंच का आप जो है वो इस पर निशान लगा के इस तरह दे दें। तो इससे होता यह है कि जब हम बॉर्डर अटैच करते हैं तो हमारी frock जो होती है कॉर्नर से आपने अक्सर देखा होगा नीचे की तरफ ढलकती है, तो frock फिर हमारी नीचे की तरफ नहीं ढलकती। इस तरह से ये देखिए मैंने कटिंग कर दी और कटिंग करने के बाद अब मैं इस तरह से ये जो तीन इंच का निशान लगाया था ये मैं इस तरीके से नीचे तक ले जाऊँगी, तो ये हमारी frock की कटिंग हो गई है। इस तरह से अब जो हमारा जो बैक पार्ट है तो इसमें जो है वो मैं इसका नेक के निशान लगा रही हूँ। साढ़े तीन इंच जो है वो इसकी विड्थ रखूँगी और डेप्थ जो रखूँगी मैं इसकी तीन इंच रखूँगी, क्योंकि साढ़े तीन इंच जो है वो मुझे फ्रंट जो नेक होगा वो भी इसी तरह तैयार करना होगा, तो इसलिए इसका नेक भी मैं इसी तरह से रख रही हूँ और उसके बाद इसकी भी मैं कटिंग कर दूँगी। इसको फिर उसके बाद मैं अलग कर दूँगी और फ्रंट आर्म होल की कटिंग करूँगी। तो फ्रंट आर्म होल जो है वो मेरा ज़ाहिर है वो गहरा होता है, क्योंकि ताकि हमारा जो है वो चेस्ट साइज़ की वजह चेस्ट की वजह से हमारा ये वाली साइड थोड़ी गहरी आती है, तो ये इसकी फिटिंग बड़ी अच्छी आती है। तो ज़ीरो पॉइंट सेवेंटी फाइव यानी पौना इंच मैंने निशान लगाया और उसके बाद गहराई का मैंने इस तरीके से इसके ऊपर कटिंग कर दी। अब फ्रंट पार्ट का जो है वो मैं नेक बना ली हूँ। वो नेक में जो है वो ज़ाहिर वीडियो लेंथी हो जाती तो सारी चीज़ें एक वीडियो में नहीं हम जो है वो कर सकते, तो इस तरह से नेक मैंने इसका बना लिया है। बहुत ही खूबसूरत नेक बनाया है, इसकी वीडियो देखनी हो तो आप लोग देखिएगा।
मैंने इसकी स्लीव्स जो है और इसके साथ जो है वो बड़ा खूबसूरत सा एक लुक दिया है। स्लीव्स और नेक थोड़ी सी pinttux टाइप वाली बनाई है। चैनल पर नए तो ज़रूर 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 सब्सक्राइब कर दिए और अगर अभी तक आपने नहीं किया है तो फिर जल्दी से कर दीजिए। वैसे मुझे उम्मीद है कि आप लोगों ने कर दिया होगा। आप लोगों का प्यार का बहुत बहुत शुक्रिया और जिन्होंने नहीं किया उनका शुक्रिया, जल्द से जल्द कर दें मेरे चैनल को सब्सक्राइब, ताकि ये है कि अच्छी अच्छी हमारी जो है वो सपोर्ट होती है आप लोगों से। इस तरह से आप लोग प्यार देते हैं तो हमें सपोर्ट मिलती है और फिर हमें बहुत अच्छा लगता है, दिल करता है अच्छी अच्छी वीडियो आप लोगों के लिए लेकर आएँ। तो अच्छी अच्छी फ्रॉक्स की वीडियो वैसे ही ऑलरेडी मैंने काफ़ी लेट कर दिया है इसको। तो इस तरह से ये बैक नेक की मैं आपको सिर्फ जल्दी में वीडियो दिखा रही हूँ क्योंकि इसकी मैं वीडियो आपको डिटेल जो है वो लेकर आऊँगी किस तरीके से हम फिनिशिंग के साथ बैक नेक बना सकते हैं। तो बड़ा खूबसूरत सा इस तरीके से मैंने इसकी जो फ्रंट नेक है मैं बता रही थी आपको, उसमें मैंने pinttux स्टाइल का लॉन्ग जो है वो योक नेक बनाया और इसी तरह से मैंने pinttux बलून स्लीव्स जो है वो मैंने बनाई हैं। तो बड़ा खूबसूरत से एक अच्छा सा लुक दिया है और लुक्स इसमें भी लगाए हैं, स्लीव्स में भी लगाए हैं। फाइनल लुक जब आप देखेंगे तो आप देखेंगे कितनी ज़्यादा ब्यूटीफुल लग रही है frock. और इसकी dress designing की वीडियो ज़रूर देखिएगा क्योंकि इसका दुपट्टे का बहुत खूबसूरत आइडिया लेकर आई हूँ, क्योंकि टू पीस ड्रेस था तो इसका दुपट्टा मैंने खूबसूरत बहुत बनाया है। तो उसका जो है वो किस तरह से हम टू पीस ड्रेस पे दुपट्टे ले सकते हैं, किस तरह उसको डिज़ाइन कर सकते हैं, तो मैंने सब उसमें डिटेल से बताया है। तो आप जो है वो इसकी इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो आने वाली होगी, इसके जो है वो कंप्लीट ड्रेस का जो है वो मैं आपको व्लॉग शेयर करूँगी आप लोगों के साथ dress design का। तो अगर आप लोगों ने मेरा चैनल, वही मैं कह रही थी अगेन, तो जल्द से जल्द कर दीजिए, मुझे तो बड़ी, अगर अब तो आप कर ही दें, जल्द से जल्द कर दीजिए ताकि अच्छी अच्छी वीडियोज़ जो है वो आपको देखने को मेरे चैनल पे मिलती रहें और मेरी भी हौसला अफजाई होती रहे। इस तरह से हमारा बैक नेक तैयार हो गया। वैसे मैंने वैसे मैंने इसमें बता ही दिया है, लेकिन ज़्यादा डिटेल से जो है वो मैं अलग से एक इसकी मैंने बिल्कुल सेपरेट वीडियो बनाई है, तो वो इंशाल्लाह मैं जल्द से जल्द जो है वो वीडियो आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। तो इस तरह से ये देखें, ये हमारा बैक नेक तैयार हो गया, ये कंप्लीट हमारी ऊपर से तैयार हो गई। उसके बाद हम इसमें स्लीव्स को जो है वो जो है वो लगा देंगे, इसमें ज्वाइन कर देंगे और उसके बाद इस तरीके से हम फिटिंग की सिलाई लगाएंगे। तो ये देखें इस तरह से ये हमारा फ्रंट और बैक दोनों पार्ट हो गया। बाकी फ्रंट का मैं ये बता रही हूँ कि मैं हैंड स्टिच करूँगी जो मेरा नेक नीचे की साइड पे गया है ताकि फिनिशिंग आए। ये इसकी स्लीव्स हैं, देखिए कितनी खूबसूरत मैंने pinttux बलून स्लीव्स बनाई हैं, बिल्कुल डिफरेंट स्टाइल की बनाई हैं। तो इसका जो फ्रंट आर्म होल है, जिस तरह से जो हमने गहरा कट किया हुआ है स्लीव्स का भी, तो उसको उसके साथ मिला देंगे और इस तरह से हम सेंटर से जो है वो इसकी सिलाई कर लेंगे। सेंटर से हमेशा सिलाई किया करें तो फिर ये हमारा फ्रंट और बैक जो है वो पार्ट है वो आगे पीछे स्लीव्स का और शर्ट का frock का जो भी है वो आगे पीछे नहीं होता। तो इस तरह से ये मैंने जो है वो इसको इससे मिला दिया है। और इस तरह से जो आपको कभी भी लगे ना सिलाई करते हुए, एक और टिप बताती हूँ कि अगर कभी भी आपको ऐसा लगे कि ये स्लीव्स बड़ी हो रही है या शर्ट का पार्ट बड़ा हो रहा है तो उसको हल्का सा खींच दें तो आपस में ये बिल्कुल मिल जाएगा और फिनिशिंग से हमारी ये तैयार हो जाएगी। अब देखें ये हमने स्लीव्स को इसमें जोड़ दिया है, जॉइंट लगा लिया है। उसके बाद हम हम इसकी फ़िटिंग की सिलाई देंगे। तो ये इस तरह से हमेशा मैं आपको ये वाला टिप भी बताती हूँ कि मैं इस तरह से स्लीव्स की सिलाई लगाती हूँ, हल्का सा नीचे की साइड से मोड़ती हूँ और मोड़ने के बाद मैं नीचे तक इस तरह से देखे ले जाऊँगी। उससे ही होता है हमारी स्लीव्स बाहर की तरफ नहीं आती। तो एक ही वीडियो में मैंने काफ़ी सारी आपको छोटी छोटी सी टिप्स जो होती हैं, हम इसको अगर फॉलो करते हैं तो <clears throat> आपके साथ भी, मैं ज़ाहिर सी बात है आप हमारी फैमिली हैं तो हमारी कोशिश होती है कि जब आपको बता रहे हैं तो फिर हर चीज़ ईमानदारी के साथ बिल्कुल कंप्लीट बताएं ताकि आप लोग भी बेहतरीन सिलाई कर सकें। तो इस तरह से ये देखिए हमारी फिटिंग की सिलाई मैंने दोनों साइड्स पे लगा ली है और उसके बाद नीचे की साइड से मैंने एक साइड से मैं ये दिखा रही हूँ कि मैंने छोड़ा है पार्ट। अब ये कुछ चीज़ें होती हैं जो हम लोग मिस कर जाते हैं और बस मैं जल्दी जल्दी वीडियो बता दूँ आपको तो आपको बाद में नहीं समझ में आएगा कि किस तरह से हमें फिनिशिंग से बॉर्डर अटैच करना है। तो अब ये जो है वो फाइनल टिप जो है वो ये आ रही है। तो इस तरह से ये देखिए मैंने बॉर्डर जो है वो एक साइड, ये देखें इस साइड से मैंने जो है वो आ, कपड़ा जो है वो एक्स्ट्रा छोड़ दिया है। तो यानी कि सिलाई हमने नीचे से छोड़ दी है जिस साइड से मुझे बॉर्डर अटैच करना है। तो ये देखें इस तरह से मैं राइट साइड राइट साइड एक दूसरे को फेस करेगी और इस तरह से मैंने इसके ऊपर जो बॉर्डर है बॉर्डर के साइड से मैंने हाफ इंच ज़ाहिर छोड़ा था। जब भी कटिंग करें तो बिल्कुल बॉर्डर की जो लाइन होती है ना वहाँ से कटिंग नहीं करें, बल्कि तो उससे थोड़ा सा एक्स्ट्रा फैब्रिक छोड़ के करें तो ताकि फिर हमारी बॉर्डर बिल्कुल साथ सिलाई आए। और उसके बाद जो है वो बॉर्डर डायरेक्ट जब अब मैं इसको मोड़ूंगी तो बिल्कुल आप ये देखिएगा कि फिर बॉर्डर हमारा जो है वो फाइनल तैयार होगा, लगेगा नहीं कि बॉर्डर हमारा सिलाई में चला गया है। तो ये देखें इस तरह से मैंने ये सिलाई कर ली है। सिलाई करने के बाद ये मैं आपको दिखा रही हूँ और इस साइड से फिर अब हम बंद कर देंगे। बॉर्डर हमने जो था वो उसको अलग कर दिया और उसके बाद ये देखें इस तरह से हम इसकी सिलाई को अब मिला देंगे। जो मैंने ऊपर से एक्स्ट्रा सिलाई छोड़ी थी frock के फैब्रिक की, तो इस तरह से अब हम बॉर्डर को इस तरह से एक साथ मिलाने के बाद नीचे तक अब हम इसकी सिलाई ले जाएंगे और ले जाने के बाद जो एक्स्ट्रा बॉर्डर मैंने थोड़ा सा छोड़ा था उसको मैं कट कर दूँगी। ये देखें इस तरह से मैं कट कर दूँगी। कोशिश है कि जिस तरह से मैं आपको अपना काम दिखा रही हूँ उसी तरह से मैं जल्दी जल्दी बोलती भी जाऊँ, तो ताकि आप लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा टिप्स भी मिलती रहें, ज़्यादा से ज़्यादा सीखने को भी मिले और ज़्यादा से ज़्यादा जल्द से जल्द फिर आप मेरे चैनल भी सब्सक्राइब करें, तो ताकि ये है कि आपका भी फ़ायदा हो और हमारा भी फ़ायदा हो। तो ये है कि अब देखें मैं इसके ऊपर एक फिनिशिंग की सिलाई लगा रही हूँ इस तरह से, ताकि फिर हमारा बॉर्डर जो है ना वो फिनिशिंग के साथ बैठ जाता है। अगर हम इस तरह से सिलाई एक और ऊपर लगा लें तो इस तरह से सिलाई इस तरह के लगाएं कि बिल्कुल कंट्रास्ट फैब्रिक ना हो, पता ही ना चले कि सिलाई मैंने लगाई कहाँ है। अब मैं नीचे वाली साइड जो है तो इसको मैं क्या करूँगी, इस तरह से मोड़ूंगी, चौड़ा बॉर्डर भी हो जाएगा हमारा। और इस तरह से ये देखें इस तरह से इसके ऊपर करके मैं आयरन करूँगी। आयरन करने के बाद मैं इसके ऊपर सिलाई लगाऊंगी और ऊपर साइड पर मैं वाइट धागा रखूँगी, नीचे की साइड पर मैं ब्लैक धागा रखूँगी, ताकि फिर ये है कि हमारी फिनिशिंग हो रही है तो कहीं से भी हमारी सिलाई का धागा की वजह से तो और ज़्यादा हमारी जो है वो पूरी सारी मेहनत के ऊपर पानी ना फिर जाए। तो हमारी जो है वो हमेशा बस ये छोटी छोटी चीज़ें को ख्याल रखना पड़ता है। थोड़ी सी मेहनत लगती है बार बार धागा चेंज करने में तो कोफ्त आती है, लेकिन फिर ये होता है कि हमारी सिलाई फिर लगती भी उतनी नीट और क्लीन है। तो ये देखें इस तरह से नीचे की साइड पे वाइट धागा आ जाएगा, ऊपर की साइड पे वाइट धागा आ जाएगा और नीचे की साइड पे हमारा ब्लैक धागा आ जाएगा। तो हमारी फिनिशिंग के साथ तैयार हो गई है frock. ये देखें कितना खूबसूरत हमारी frock लग रही है। तो इस तरह से ये नेक देखने में दूर से बहुत छोटी लग रही है, इतनी छोटी है नहीं जितनी लग रही है, देखने में ऐसे लग रहा है जैसे किसी बच्चे की frock है, लेकिन ये इस तरह से इतनी छोटी है नहीं जो है वो। ये देखें इस तरीके से ये हमारी frock कंप्लीट तैयार हो गई। थर्टी सेवन इंचज़ है इसकी लेंथ, इसलिए इसको हल्का नहीं लें। तो इस तरह से बस अब आप frock देखते जाएँ, इसका जो है वो स्लीव्स का और इसका मैं स्क्रीन पे दे दूँगी, नेक का ट्यूटोरियल देखिएगा। दुआओं में याद रखिएगा, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अब भी तो कर ही लें आप लोग, और जो है वो अच्छी अच्छी वीडियोस देखने के लिए दुआओं में याद रखिएगा। नेक्स्ट वीडियो में मुलाकात होगी। अल्लाह हाफिज़।